नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा YouTube channel all job information में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Railway group D की जो भर्ती हुई थी बासठ हज़ार कुछ पदों के लिए, तो उसमें लगभग साढ़े तीन करोड़ फॉर्म अप्लाई हुए थे। और रेलवे ने क्या किया है कि लगभग सवा करोड़ फॉर्म है उनको रिजेक्ट कर दिया है, कुछ एक को फीस के कारण और कुछ एक को फ़ोटो के कारण, जो फ़ोटो पे पट्टी लगी हुई है उसके कारण। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फॉर्म को कैसे चेक कर पाएंगे कि आपका फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। यही इस वीडियो में सारी जानकारी आपको मैं प्रूफ के साथ बताने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को लास्ट एंड तक देखिए। और हाँ दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम हर रोज़ आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो मैंने वेबसाइट खोल रखी है इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे मिलेगा, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करते ही आपके पास में ये जो ऑप्शन है आरआरबी लॉगिन के जो ऑप्शन आएंगे वो है अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, बेंगलुरु, जहाँ से आपने फॉर्म अप्लाई किया है। यानी कि चाहे आपने अहमदाबाद से किया हो, चाहे अजमेर से, चाहे इलाहाबाद से, चाहे बेंगलुरु से, कहीं से भी आपने फॉर्म अप्लाई किया है उस पर आपको क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे अजमेर से फॉर्म अप्लाई किया तो मैं अजमेर पे यहाँ क्लिक कर रहा हूँ। ठीक है, जैसे ही आप जिस जहाँ से फॉर्म अप्लाई किया है उस पर क्लिक करोगे तो आपके पास में रजिस्ट्रेशन नंबर और आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछेगा। ठीक है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर में आपको क्या करना है कि अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो डालना है। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ प्रूफ के साथ रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके। यहाँ पे मैं मेरे रजिस्ट्रेशन नंबर है वो डाल रहा हूँ। ठीक है, फर्स्ट कॉलम में रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया आपका। इसके बाद में आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ, जो आपने आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो सही सही यहाँ पे मेंशन करना है दूसरे कॉलम में। ठीक है, इसके बाद में नीचे दे रखा है ये कैप्चा कोड दे रखा है, तो आपको ये कैप्चा कोड है ये भरना है, एकदम सही से भरना होगा ये आपको। ठीक है, ये कैप्चा कोड भरने के बाद में दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ नीचे लॉगिन लिखा है, यहाँ पे आपको लॉगिन कर देना है।
ठीक है, इसके बाद में आपका जो फॉर्म में नाम है वो नाम दिखा देगा और आपकी रजिस्ट्रेशन जो आईडी संख्या है वो आईडी संख्या दिखा देगा। और जस्ट इस, इसके नीचे आपको मिलेगा your online application is provisionally accepted subject to surety, यानी कि आपका जो फॉर्म है ये एक्सेप्ट कर लिया गया है। <coughs> सॉरी, आपका फॉर्म है वो एक्सेप्ट कर लिया गया है, आप एग्ज़ाम है वो दे सकते हैं। अगर यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं लिखा आएगा तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा रिजेक्टेड। अगर आपने फ़ीस पेमेंट नहीं किया है तो रिजेक्ट हो जाएगा आपका फॉर्म। और अगर आपने फ़ोटो पे पट्टी नहीं लगाया है तो भी आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है। ये हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकता हूँ मैं आपको कि फॉर्म रिजेक्ट होगा या नहीं होगा, क्योंकि रेलवे ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी तक ये नहीं बताया है कि फॉर्म है वो फ़ोटो की वजह से रिजेक्ट किया गया है। वो सिर्फ एक न्यूज़पेपर है, अगर आप पढ़ते होंगे अमर उजाला न्यूज़पेपर है, उसने ज़रूर छापा है कि ये लगभग सवा करोड़ फॉर्म है वो रिजेक्ट किया गया है और वो किया गया है फ़ीस के कारण, यानी कि पेमेंट नहीं किया गया है कैंडिडेट्स के द्वारा, इसीलिए वो फॉर्म है वो रिजेक्ट किया गया है। अगर आपके पास ये लिखा आता है your online application is provisionally accepted subject to surety, तो आपका फॉर्म है वो एक्सेप्ट हो चुका है और अगस्त में जो एग्ज़ाम होने वाली है वो एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। इसके बाद में अगर आप अपने फॉर्म का प्रिंट आउट लेना चाहते हैं तो एप्लीकेशन प्रिंट एप्लीकेशन पे आपको क्लिक करना है। ये देखिए, ठीक है, ये फॉर्म है आपका, ये जो मेरा खुद का फॉर्म है वो यानी एक्सेप्ट हो चुका है। ठीक है, तो आप इस प्रकार अपने जो फॉर्म को है वो चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। ठीक है, आपको ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आई होगी। और दोस्तों अगर आपके कोई सवाल व सुझाव है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, हम आपकी कमेंट के जो जवाब हैं वो हर तरफ से देने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास में, ताकि वो अपने फॉर्म को, फॉर्म का जो स्टेटस है वो चेक कर सके कि form reject है या एक्सेप्ट है। ठीक है, तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।